Hello everyone, so today we'll be discussing question number 34 of Leetcode, which is first and last position of element in a sorted array. तो ये जो क्वेश्चन है हमारा सेकंड क्वेश्चन है जो हमारी Binary Search playlist है है ना। इसके पहले एक हमने एक और क्वेश्चन देखा था, वो इजी प्रॉब्लम था, ये थोड़ा एक मीडियम प्रॉब्लम है। ये भी सिंपल ही है, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। तो ये सिंपल क्यों है? क्योंकि अगर आप टेम्पलेट समझ चुके हो, अगर आपने पहले दो वीडियोस देख चुके हैं, देख चुके हो, तो आपको ये बहुत ही सिंपल लगने वाला है। और जो पहले दो वीडियोस I suggest आप वो पहले दो वीडियोस देखो, उसमें मैंने एक टेम्पलेट, उसमें पूरा intuition और जितनी भी मैथमेटिक्स इन्वॉल्व है मैंने सब डिस्कस कर रखी है और बहुत ही लॉजिकली एक्सप्लेन किया है कि ये टेम्पलेट आया कैसे और ये Binary Search को हम किससे कैसे नए नए प्रॉब्लम्स में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो टेम्पलेट है, ये जो ये आपको जो टेम्पलेट दिख रहा है ना, ये यहाँ पे ये मैं उन्हीं दो वीडियोस से मैंने बनाया है ये टेम्पलेट, तो वो टेम्पलेट को मैं यहाँ यूज़ करने वाला हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे हमको बोला क्या है कि सबसे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं कि करना क्या है कि यहाँ पे हमको फर्स्ट एलिमेंट, फर्स्ट पोजीशन निकालनी है एलिमेंट की। जैसे टारगेट दे रखा है ना फोर, तो उसका फर्स्ट पोजीशन अब ऑफ अपीयरेंस एरे में क्या है, ये थ्री, और लास्ट पोजीशन क्या है फाइव, तो हमको रिटर्न क्या करना है थ्री कॉमा फाइव। अगर अवेलेबल नहीं है तो माइनस वन कॉमा वन, है ना। और अगर मान के चलो एक ही जगह प्रेजेंट है, मान के चलो जैसे अगर हमारा टारगेट अगर फोर है और वो सिर्फ थ्री में ही प्रेजेंट है, या फिर चलो छोड़ो इसको, अगर हमारा टारगेट आ, क्या है, टारगेट अगर थ्री है तो हमको क्या रिटर्न करना है टू कॉमा टू, समझ गए ना। तो ये है मेन। अब यहाँ पे इसको हम देख लेते हैं कि हमको करना कैसे है। ठीक है, हमारा टारगेट वापस फोर कर देते हैं इसको, ये सब हटा देता हूँ मैं। तो एक चीज़ तो है कि फर्स्ट पोजीशन तो हम ऐसे ही निकाल सकते हैं, फर्स्ट पोजीशन तो हम ऐसे ही निकाल सकते हैं, ये वाली जो पोजीशन है ना, क्यों? क्योंकि अभी तक हम यही तो करते आ रहे हैं ना। हमारा जो प्रेडिकेट है, हमारा जो प्रेडिकेट है जो पी ऑफ एक्स है, it returns yes slash no, right. अब अगर मैं यहाँ पे प्रेडिकेट मेरा जो अभी तक हमारा था, क्या बोलते हैं इसको, कि आ, अगर ये एरे का नाम ए आर आर है of A R R of X is greater than और इक्वल टू टारगेट, ठीक है, A R R of X is greater than और इक्वल टू टारगेट है, तो मैं ये प्रेडिकेट को लेके इसको बूलियन एरे में कन्वर्ट कर दे रहा था। मतलब कैसा कि ये आ जाएगा no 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 yes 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 and yes, समझ रहे हो ना यहाँ पे कि जैसे मैंने फोर दिया तो four is greater than equal to four, right, four is equal to four, इसलिए यस आएगा। और जो मेरा प्रेडिकेट है, जो मेरा Binary Search है, that will give me the first yes. पिछले प्रॉब्लम्स में मैंने डिस्कस किया ये कि this will give me the first yes, this will give me the first yes. और क्या रिटर्न करता है ये, minimum x such that P of x is true. ये लाइन मैंने सेकेंड वीडियो में लिखी थी बार बार कि ये हमको क्या करता है, minimum x such that P of x is true. Minimum x क्या है यहाँ पे, फोर है ना, मतलब जो इंडेक्स है ये यहाँ पे इंडेक्स थ्री रिटर्न करेगा, क्योंकि three is the minimum index for which this predicate is true. और प्रेडिकेट क्या है मेरा, A R R of x is greater than और equal to target. As simple as that. अभी तक हमने कुछ रॉकेट साइंस नहीं किया, अभी हम सिर्फ टेम्पलेट को ही फॉलो कर रहे हैं। तो हमारे पास जो क्या है ना, फर्स्ट पोजीशन तो सॉर्ट, फर्स्ट पोजीशन सॉर्ट हो गया, फर्स्ट पोजीशन तो मिल जाएगा, वो तो अभी तक हम अपना जो टेम्पलेट यूज़ कर रहे थे उससे सीधा मिल जाएगा, ठीक है। फर्स्ट पोजीशन तो मिल चुका है हमको, लेकिन हमको लास्ट पोजीशन क्या, लास्ट पोजीशन निकालना है, समझ रहे हो ना। तो लास्ट पोजीशन निकालने के लिए हमको छोटा सा चेंज करना पड़ेगा कोड में, उससे हमारा लास्ट पोजीशन भी आ जाएगा, ठीक है। वो देखते हैं क्या है वो चेंज। आई होप अब तक ये समझ में आया होगा, ये यस नो यस नो क्या है, ये मैंने पहले दो वीडियोस में बहुत डिटेल में समझाया है, तो एक बार वो देख लो तो आपको यहाँ भी समझ में आ जाए कि मैं यस नो यस नो कैसे कर रहा हूँ और ये प्रेडिकेट होता क्या है। प्रेडिकेट कुछ नहीं है, एक फंक्शन है जो मैं, अ, यहाँ पे डिसाइड कर रहा हूँ इसको इम्प्लीमेंट करने का, जो ये मेरे को हेल्प करेगा ना लेफ़्ट हाफ को रिजेक्ट करने में और राइट हाफ को रिजेक्ट करने में, ये प्रेडिकेट डिसाइड करता है, ठीक है। छोटी सी समरी थी, तो इसमें अगर आपको ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो एक बार आप पहले दो वीडियोस देख लो। तो अब हम वो देखते हैं कि इसमें हमको लास्ट पोजीशन कैसे निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं कि अब हमको यहाँ पे जो लास्ट पोजीशन है ये, ये निकालना है, ये तो हमको मिल जाएगा जो हमारा प्रेडिकेट अभी तक हम यूज़ कर रहे थे, जो मैंने प्रेडिकेट बताया अभी, ठीक है। यहाँ पे अब मेरे को ये चाहिए है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको ये तो मिल गया, ये तो हमारा सिंपल प्रेडिकेट से था, जो हमारा प्रेडिकेट था जो पी एक्स था, पी एक्स और पी एम में कंफ्यूज मत होना, वो पी एम वो मिड पास कर रहा था मैं, और यहाँ पे मैं for any x, this is true for any x, है ना, ये मेरा प्रेडिकेट एक फंक्शन है, उसमें मैं कुछ भी दे सकता हूँ, वहाँ पे मैं मिड पास कर रहा हूँ इसलिए, बाकी है दोनों सेम चीज़। अब यहाँ पे जो पी एक्स है मेरा, जो मैंने इम्प्लीमेंट किया था वो क्या था, A R R of x is greater than और इक्वल टू टारगेट, और टारगेट यहाँ पे क्या है मेरा, टारगेट है मेरा फोर, ठीक है। तो वो प्रेडिकेट इस एरे को क्या कन्वर्ट, किस चीज़ में कन्वर्ट कर दे रहा था, समझ रहे हो, किस चीज़ में कन्वर्ट कर दे रहा था, नो नो नो, है ना, yes, sorry, yes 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 yes, ठीक है, इसमें कन्वर्ट कर दे रहा था और मेरे को ये यस मिल जा रहा था। सिंपल सी बात है, है ना, मेरे को ये यस मिल जा रहा था। क्यों मिल जा रहा था? क्योंकि जो Binary Search है it gives me the minimum x such that P x is true. ये लाइन तो दिमाग में बिठा लो। It gives me the minimum x such that P x is true. अब क्योंकि मेरा यस यहाँ पे था, जो पहला यस था, ये जो मेरा पहला यस था ये मेरे को मिल गया। अब मैं क्या करूँ कि मेरे को ये फोर मिल जाए, समझ रहे हो ना, कि ये फोर मिल जाए। तो अगर मेरा प्रेडिकेट, अगर मेरा प्रेडिकेट कुछ ऐसा रिटर्न करे कि मेरा एरे ऐसा दिखने लगे, मतलब ये no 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 yes yes, है ना। अगर मेरा प्रेडिकेट, मैंने कुछ ऐसा प्रेडिकेट बनाया जो इनपुट देने पे ऐसा, ऐसा आउटपुट दे, एक एरे ऑफ बूलियन, वो ऐसा दिखे मेरा। क्यों? क्योंकि मेरे को ये यस मिल जाएगा फिर उसी तरीके से Binary Search वाले उसी तरीके से वही टेम्पलेट में, टेम्पलेट का टेम्पलेट मेरे को क्या सोल्यूशन देगा, टेम्पलेट मेरे को ये यस की पोजीशन देगा। ध्यान रखो हमेशा, ये यस की पोजीशन देगा, पहले यस की, है ना, फोर के जस्ट बाद वाला नंबर। और जैसे ही मेरे को ये मिल गया तो ये क्या होता है, जनरली लेफ्ट होता है ना, ये जो रिटर्न करता हूँ मैं, रिटर्न करता हूँ left, this is the minimum x, it returns me the minimum x such that P x is true. और ये लेफ्ट यस ही, मतलब ये लेफ्ट की वैल्यू होती है। मैं यहाँ पे रिटर्न क्या करवा दूंगा, left minus one, left minus one, ये, ये मिल गया मेरे को, समझ रहे हो ना। तो अब बस मेरे को क्या करना है कि एक ऐसा पी एक्स बनाना है जो मेरे को ऐसा एरे बना के दे दे, कुछ नहीं है। वो पी एक्स कैसा हो जाएगा, A R R of x greater than target, यहाँ पे इक्वल टू का साइन नहीं लगाया मैंने, बस इतना ही चेंज है, दैट्स इट। क्यों? तुम पास करके देख लो, वन में नो आएगा, टू में नो आएगा, थ्री में नो आएगा, फोर में क्या आएगा? Four is greater than four, this is wrong right? तो नो नो नो। लेकिन फाइव पे तुम जैसे ही आओगे तो five is greater than target yes, तुमको पहला यस मिल जाएगा और तुमको इसी यस की पोजीशन चाहिए। इस यस की पोजीशन मिल जाएगी तुमको तो तुम माइनस वन कर देना, तो तुमको इस फोर की पोजीशन, लास्ट फोर की पोजीशन मिल जाएगी। समझ रहे हो ना? बस तुमको ये दोनों मिल गए, इन दोनों को रिटर्न करा दो। बस एक चीज़ और है, एक छोटी सी चीज़ और है कि यहाँ पे एल और आर क्या होना चाहिए, एल और एल और आर क्या होना चाहिए इस केस में, बस ये चीज़ देखने की है एक्चुअली में, और उतना कुछ कंफ्यूजिंग नहीं लगना चाहिए क्योंकि इसको मैं समझाऊंगा अभी क्या है ये, ठीक है। तो हम्म, यहाँ पे देख लेते हैं एक test case two comma two. मैं इस सेकेंड केस की बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे एल और आर, एल और आर क्या होना चाहिए। क्यों? क्योंकि हमने सब कुछ फिगर आउट कर लिया, हमने प्रेडिकेट फिगर आउट कर लिया, हमने रिटर्न क्या कराना है वो फिगर आउट कर लिया, बस एक चीज़ और बची है, एल और आर क्या होना चाहिए ये हमको अभी नहीं पता है। ये जैसे ही हो जाएगा मेरा तो then I am pretty sure कि मेरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब मान के चलो ये मेरा एक इनपुट एरे है और टारगेट क्या है मेरा टू है, ठीक है। तो एल आया मेरा ये और मैंने आर रखा ये, जनरली अभी तक जो मैं करते आ रहा हूँ, है ना। एल को रखा ज़ीरो, are को रखा मैंने वन, तो मिड क्या आएगा मेरा ज़ीरो, मिड क्या आएगा मेरा ज़ीरो। तो वो टेम्पलेट सोल्यूशन क्या था, while L less than R, ठीक है। मिड आया मेरा L plus R minus L by two if predicate of M, तो क्या करना है मेरे को, R equal to M else L equal to M plus one, और रिटर्न क्या करना है, अभी मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, return L minus one return कर रहा हूँ। पता है ना एल माइनस वन क्यों रिटर्न कर रहा हूँ, वो देख लो, जो पहला यस मिल रहा था मेरे को यस रिटर्न नहीं करना है, यहाँ पे मेरे को लास्ट नो रिटर्न करना है, तो एल माइनस वन कर रहा हूँ। यही आपको डिसाइड करना है कि क्या रिटर्न करना है, वो तो आप जब प्रेडिकेट बनाओगे तो खुद ही समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे जो मेरा एम आएगा इस केस में एम आएगा मेरा ज़ीरो, ठीक है। तो मैंने एम ऑफ ज़ीरो भेजा, पी ऑफ ज़ीरो क्या होगा, पी ऑफ ज़ीरो क्या हो जाएगा, फॉल्स ना। पी ऑफ ज़ीरो क्या रिटर्न करेगा मेरे को, नो, क्यों, two is greater than two is false, तो मेरा एल्स में आ जाएगा। अब एल क्या हो जाएगा मेरा, ज़ीरो प्लस वन एल हो जाएगा वन और फिर आर हो जाएगा वन। अब आर तो वन है ही और एल और वन, एल भी वन हो गया, तो क्या लूप टूट जाएगा, ठीक है, लूप टूट जाएगा। और मैं, अब मेरा जो एल है वो क्या है, वन। अब मैं रिटर्न क्या करा रहा हूँ, रिटर्न क्या है, एल माइनस वन रिटर्न करा रहा हूँ ना, एल माइनस वन रिटर्न करा रहा हूँ, ये चीज़ ध्यान में देखो। तो मेरा आउटपुट क्या आ जाएगा, अरे यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, जबकि यहाँ पे आना चाहिए आंसर मेरा one. Second is the last index, right, last position of two, but मैं आउटपुट तो ज़ीरो दे रहा हूँ। तो ये एक एज केस है, ठीक है, ये एज केस का बस ध्यान रखना है। जो साइज टू ऑफ एरे, जो साइज टू होता है ना एरे का, तो उसके लिए हमको क्या करना है, उसके लिए हमको क्या करना है, जो एल और एल और आर है ना, उसको सही से इनिशियलाइज करना है, समझ रहे हो। यहाँ पे जो एल और आर है, एल और आर है, उसको सही से इनिशियलाइज करना है। वो क्या होना चाहिए, एल तो ज़ीरो रहेगा, आर हो जाएगा array of size, not minus one, array of size. उससे क्या होगा, अब सेम केस ले लो टू कॉमा टू, ठीक है, और टारगेट क्या है टू। वो यहाँ पे क्या होगा, एल मेरा हो जाएगा ज़ीरो और आर हो जाएगा मेरा टू, उससे एम क्या आएगा मेरा वन, ठीक है, उससे एम क्या आ रहा है मेरा वन। अब पी ऑफ वन क्या है, फॉल्स है, अभी भी फॉल्स है, तो एल क्या हो जाएगा मेरा टू, ठीक है, एम प्लस वन ना, तो एल हो जाएगा मेरा टू और आर हो जाएगा मेरा वन। फिर से लूप टूट गया। अब हम रिटर्न क्या कर रहे हैं, एल माइनस वन, राइट, तो यहाँ पे हम रिटर्न कर देंगे one, and one is the correct answer. अब यहाँ पे एरे ऑफ साइज का मेरे को क्यों आ गया, मतलब मैं मेरे दिमाग में क्यों आएगा एरे ऑफ साइज यहाँ पे, सिंपल सी बात है, एक चीज़ आपको ध्यान रखनी कि आप यहाँ पे एल माइनस वन रिटर्न कर रहे हो, है ना। और एक चीज़ और है, फॉर साइज टू, है ना, Binary Search में एज केसेस बहुत ध्यान देने होते हैं। मोस्ट ऑफ द केसेस में आप लोग क्या करना, जो साइज टू ऑफ एरे होता है ना, उसको एक बार देख लेना क्या वो आपका कंडीशन हैंडल कर पा रहा है, बस ये आपने एज केस देख लेना, size two, size one, size zero, ये तीन साइज आप हैंडल कर लो। ये भी मैं बता रहा हूँ कि ये साइज क्यों इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं कि m is equal to L plus R minus L by two, ठीक है। अब मेरा अगर, साइज़ टू है एरे का, है ना, टू कॉमा टू है, तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि जो मेरा एल है वो ज़ीरो है, और अगर array of size minus one कर रहा हूँ मैं, जो जनरली करता हूँ, array of size minus one ले रहा हूँ, तो मेरा आर क्या हो जाएगा, one minus zero divide by two, M zero आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। और अगर मैं साइज़, अगर मेरा साइज़ एरे का वन है, अगर ये मान के चलो टू है, तब भी जो तुम देखना ना एम ज़ीरो ही आएगा। और अगर साइज़ ज़ीरो है एलिमेंट का, सॉरी, अगर साइज़ ज़ीरो है तब भी एम ज़ीरो ही आएगा। तो ये एच केसेस हैं, ये ना एच केसेस है जो तुमको ध्यान रखना है। इसमें बस तुम देख लो तुमने जो एल, एल और आर सेट किया है, क्या वो इस साइज ऑफ the L, इस साइज ऑफ the मतलब टू और वन और ज़ीरो के साइज़ के लिए सफिशिएंट है कि नहीं, नहीं है तो उसको तुमको चेंज करना पड़ेगा। बस यहाँ पे मैंने देखा कि array of size minus one से मेरा आंसर गलत आ रहा है, और उससे मेरे को पता चला कि मेरे को एरे डॉट साइज़ देना पड़ेगा। वो क्यों? क्योंकि मैं एक तो रिटर्न यहाँ पे एल माइनस वन करा रहा हूँ, रिटर्न मैं यहाँ पे एल माइनस वन करा रहा हूँ, समझ रहे हो ना, इसलिए मैं एक साइज़ बड़ा ले रहा हूँ उसका। और एक चीज़ और होती है कि ये जो एच केसेस हैं वो मैंने यहाँ पे बताया है कि यहाँ पे जो एम होता है ना मेरा, तीनों केसेस में ज़ीरो आता है, तो कई बार लूप में फंस सकता है वो तुम्हारा, उसी, उसी लूप में स्टक भी रह सकता है। तो ये एच केसेस बस मेंटेन करना पड़ता है और, और कुछ इशू नहीं है यहाँ पे, बाकी पूरा को पूरा कोड सेम है। तो चलो इसको इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। ठीक है, तो इसको कोड करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक कंडीशन पहले ही लिख दी कि if nums dot size equal to zero, अगर खाली है एरे तो minus one minus one return कर दो, है ना। अब मेरे को यहाँ पे दो Binary Search लगेंगे, एक फर्स्ट पोजीशन के लिए और एक लास्ट पोजीशन के लिए। तो दो अलग अलग Binary Search लिख लेते हैं, उसको आप फंक्शन बना के भी कर सकते हो, बहुत तरीके हैं करने के इम्प्लीमेंटेशन के। मैं सबसे सिंपल तरीका लिख रहा हूँ जो थोड़ा सा लंबा लगेगा बट समझ में आ जाएगा ईजीली, ठीक है। अब एल वन आर वन बना देता हूँ मैं, है ना, लेफ्ट वन आर वन, मैं ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं लिख रहा हूँ यहाँ पे, है ना। Nums dot size minus one, यहाँ पे देखो nums dot size minus one लिख रहा हूँ क्योंकि मेरे को फर्स्ट पोजीशन निकालनी है यहाँ पे, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। While L one is less than R one, जब तक ये ट्रू है, इंट एम वन, जो मेरा पहला एम वन आएगा वो क्या आएगा, L one plus R one minus L one divide by R one minus L one divided by two ठीक है। इफ़ अब मेरा प्रेडिकेट यहाँ पे क्या है, nums of M one is is greater than और equal to, is greater than और इक्वल टू टारगेट, है ना, इक्वल टू लगाया क्योंकि मेरे को पहला, पहला यस निकालना है यहाँ पे और फर्स्ट पोजीशन निकालना है। तो R one is equals to M one, simple सा जो टेम्पलेट है, else, L one is equal to M one plus one, ठीक है। अब मेरा यहाँ पे एल वन सेव हो जाएगा अपने आप, ठीक है। अब मैं ये पूरा का पूरा कोड ना उठा लेता हूँ और इसको as it is copy paste कर दूंगा, दो तीन चीज़ें बस चेंज करूँगा मैं। एक तो L two R, L two R two कर दूंगा इसको, एल टू are to, ठीक है। नम्स डॉट साइज़ मेरा यहाँ पे क्या हो जाएगा, नम्स डॉट साइज़ हो जाएगा are to, है ना, और इन सबको are to कर दो, एल टू are to कर दो, L two R two, M one M two कर दो इनको, ठीक है। यहाँ पे मेरा अब क्या हो गया, सेकेंड Binary Search कंप्लीट हो गया। बस अब मेरे को रिटर्न कर दान, कर देना है। यहाँ पे एक कंडीशन चेक करूँगा मैं कि मान के चलो अगर, अगर वो एलिमेंट है ही नहीं प्रेजेंट, है ना, तो मेरे को minus one minus one return करना है ना। तो मैं कैसे चेक करूँगा उसको, nums of L one check कर लो या एल टू चेक कर लो। तुम्हारा जो नम्स ऑफ एल वन आया, अगर तुमने वहाँ पे इंडेक्स में देखा जाके एक्चुअली में टारगेट है ही नहीं, वहाँ पे टारगेट ही नहीं है, तो मतलब वो एलिमेंट है ही नहीं प्रेजेंट एरे में, है ना। तो अगर एल वन नहीं है तो एल टू का भी, एल टू में भी कुछ नहीं मिलेगा, तो एल वन में सर्च करना सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है। तो minus one minus one return कर दो, है ना। अब क्या करना है, अगर if L one is equal to L two, अगर ये दोनों ट्रू है, मतलब दोनों सेम पोजीशन में है ना, दोनों सेम पोजीशन में है, तो रिटर्न क्या कर दो, एल वन एल टू, है ना, क्या कर दो return L one L two. नहीं तो सिंपल जो हमारा मतलब डिफ़ॉल्ट रिटर्न है यहाँ पे, सबसे पहले क्या करेंगे, एल वन रिटर्न करेंगे और L two minus one return करेंगे, समझ रहे हो ना, एल टू माइनस वन करेंगे। यहाँ पे हमने एल टू माइनस वन क्यों नहीं किया, क्योंकि वो एक ही पोजीशन में अवेलेबल है। एल वन की जो पोजीशन आ गई और वही एल टू की भी पोजीशन होगी, हमको एल टू की अलग से निकालने की ज़रूरत नहीं है। आप एल वन, एल वन भी रिटर्न कर सकते हो, समझ रहे हो ना। तो एल टू माइनस वन नहीं करना पड़ेगा वहाँ पे हमको। एल वन एक, एल वन और एल टू अगर दोनों सेम आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि एक ही एलिमेंट प्रेजेंट है, है ना। इसको ड्राई रन करके देख लेना। और अगर ऐसा नहीं है, मतलब प्रॉपर एक केस है जिसमें फाइव, जैसे कि आप क्या देख लो, सबसे पहले यहाँ पे देख लो five seven seven eight eight, तो इस केस में L one L two different होंगे, तो यहाँ पे एल वन ये आएगा और ये तुम्हारा एल टू आएगा, तो तुमको L two minus one return करना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ और थी, इसको हटा दो। हाँ, ये जो दूसरा प्रेडिकेट है ना मेरा, दूसरे प्रेडिकेट में मेरे को लेस देन हटा, इक्वल टू हटाना था। अब चलो इसको रन करके देखते हैं। हम्म, ठीक है, तो सबमिट करके देखते हैं। ठीक है, सबमिट हो गया है। तो अगर नहीं समझ में आया है तो दोबारा देखो, और अगर ये भी समझ में नहीं आ रहा तो पहली दो वीडियोस अच्छे से देखो, बहुत अच्छे से समझ में आएगा। और कुछ डाउट हो तो let me know in the comment section. Thank you.